हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आप सभी का दोस्त सूरज और आप देख रहे हैं sports club official India. और आज हम लेकर आए हैं तीनों मैच का highlight. यानी आपको पता है कि ICC women's T twenty world cup चल रहा है, उसके तीन मैच हुए हैं। और पहला जो मैच है वो 10 तारीख को हुआ और 11 तारीख को कल दो मैचेस हुए और सारे मैचेस का highlight शो आज हम करेंगे। और हम आज से आपके लिए डेली शो लेकर आने वाले हैं ICC women's T twenty world cup का, तो हमारे साथ लगातार बने रहे। आज हमारे साथ हमेशा की तरह एज the expert के तौर पर मौजूद है खेम सिंह जी, तो सबसे पहले स्वागत करते हैं उनका। खेम सिंह जी नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन स्पोर्ट्स क्लब के सभी दर्शकों का। और ज़ाहिर सी बात है आप लोग बहुत से सारा बहुत सारा क्रिकेट आजकल जोरों शोरों पे है, जैसे कि अपने India versus Australia series man अपने मेंस टीम की वो भी जोरों शोरों पे है, और ये विमेंस वर्ल्ड कप भी जोरों शोरों पे है। तो क्रिकेट का मतलब ये कहें कि जादू पूरी दुनिया में छाया रहा है सूरज जी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्रिकेट का जादू सारी दुनिया में छाया हुआ है और आज हम इसी पर बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं, पहले मैच से शुरुआत हम करते हैं साउथ अफ्रीका बनाम श्रीलंका। क्या थ्रिलिंग मैच हुआ है वो मैच, मैं देखा ना, इतना मजा आया वो मैच देखने में। हम हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि शायद ऐसा भी हो सकता है। जैसे कि जब प्रीव्यू शो में हम बात कर रहे थे साउथ अफ्रीका और श्रीलंका का जब मैच था और वो प्रीव्यू शो का वीडियो आपने देखा ही होगा, उसमें हम बात कर रहे थे कि मतलब दिल चाहता है कि श्रीलंका जीते, लेकिन दिमाग कहता है कि साउथ अफ्रीका जीते। और देखिए खेम सिंह जी दिल की सुन लिया आखिर श्रीलंका जीत गया।
बेशक बिल्कुल दिल की, बिल्कुल बिल्कुल बेशक दिल की सुनी। और क्या लाजवाब परफॉर्मेंस किया श्रीलंका की टीम ने। आपको याद होगा कि 10 साल पहले एक विमेंस का यही मतलब विमेंस वर्ल्ड कप का ही मैच था और श्रीलंकाई टीम ने मतलब वो कभी-कभी ऐसे परफॉर्मेंस कर जाते हैं कि पता नहीं होता।
हम्म।
वो इंग्लैंड को 10 साल पहले पहले ही मतलब मैच में हराना, और क्या वो मैच था जिस उसमें मतलब इंग्लैंड को पहले ही उनके जो है वो पहले मैच में हरा दिया था श्रीलंकाई टीम ने।
हम्म।
और वही कमाल श्रीलंका टीम ने आज किया दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ, मतलब वो उस दिन किया था, माफ करें। बहुत शानदार गेम वो था। और आपको पता क्या कहेंगे, मतलब क्या मतलब आउट ऑफ the blow, मतलब कहाँ से वो चमत्कारी पारी अटापट्टू जी उनकी उनके बल्ले से आई, और उनके साथ जो भी सपोर्टर्स रहे उन्होंने क्या शानदार बैटिंग की।
चमरिया टमाटर। हाँ।
और देखिए बॉलिंग साउथ अफ्रीका की बहुत अच्छी है, जैसे आपने प्रीवियस शो में भी कहा था कि बॉलिंग उनकी no doubt about it one of the best bowling उनकी है।
बिल्कुल, शबनम इस्माइल है, मजबता क्लास है।
जी, शानदार उनकी बॉलिंग है, लेकिन बल्लेबाजी आ, बहुत ही कल उस उस दिन निरा, बिल्कुल निराशाजनक रही।
थ्री थ्री वन हाँ हाँ।
और ज़ाहिर सी बात है जो लास्ट ओवर लास्ट ओवर क्या ओवर डाला, शानदार वो ओवर था। अगर अगर आप उसको देखें बहुत ही शानदार ओवर था श्रीलंकाई बॉलर का और उसमें पूरी तरह से बाँध के रखा दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ियों को।
हम्म।
और आपने देखा कि एक गेंद में फिर छह रन चाहिए थे और सात रन बल, बल्कि चाहिए थे केवल।
हाँ दो ही रन बनाए उसमें।
जी तो ये मैच कुल मिला के रहा तो अच्छा मैच रहा कुल मिला के।
बिल्कुल मैं आपको क्विकली स्कोर कार्ड बता दूँ। पहले बल्लेबाजी की थी श्रीलंका की टीम ने। हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतना भी स्कोर श्रीलंका बना सकती है, क्योंकि जिस तरह की श्रीलंका की शुरुआत थी, एक सौ उनतीस बनाए थे। 130 के लक्ष्य का पीछा करते हुए दक्षिण दक्षिण अफ्रीका की जो शुरुआत थी वो अच्छी हुई थी। उनतीस पर पहला विकेट उनका गिरा था। आ, उसके बाद आ, उनके जो विकेटें है विकेटें हैं लगातार गिरते रहे, लेकिन बीच में एक अच्छी पार्टनरशिप भी आई थी। लॉरा वॉलवार्ट ने अच्छी पारी खेली थोड़ी बहुत, और उसके अलावा जो कि शबनीम इस्माइल है उन्होंने भी थोड़े बहुत हाथ चलाए, बट उतना कुछ वो हो नहीं पाया। और मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि श्रीलंका ने जो ये मैच है वो केवल तीन रन से जीत लिया, 126 ही रन बना सकी यहाँ पे साउथ अफ्रीका की टीम नौ विकेट के नुकसान पर।
अब बेशक।
उसमें चमरी अटापट्टू जिन्होंने 50 में अड़सठ रन बनाए, एक समय ऐसा लग रहा था कि नौ ओवर में केवल 40 रन थे। और हाँ।
जी, आप उनके स्टार्टिंग ओवर देखिए, इनिशियल ओवर्स देखेंगे जब वो बैटिंग कर रहे थे तो बैट मतलब बॉल्स वैसे टच हो नहीं रही थी, मतलब वो लोग बॉल्स को वैसे हिट आउट कर नहीं पा रहे थे, लेकिन
बिल्कुल। हम्म। हम्म तीन में तीन ओवर में पहले चार चार रन थे केवल।
जी जी जी, उसके बाद नौ में चालीस, उसके बाद थोड़े से गेयर्स में तब्दीली आनी शुरू हुई, गेयर्स शिफ्ट हुए, चेंज हुए और 129 का एक लक्ष्य दिया था उन्होंने और 126 रनों के अंदर रुकने में कामयाब रहे।
हम्म।
शानदार बॉलिंग। और मैं ये कहूँगा श्रीलंका की टीम कभी-कभी ऐसी जादुई कमाल कर देती है कि मतलब सभी को चौंका देती है। यही लेकिन बड़ी बात यह है कि they need some consistency throughout the tournament, उनको चाहिए।
hmm. खास करके दो बॉलर्स ने बहुत ज्यादा इंप्रेस किया, एक इनुका रनावीरा और सुगंधिका कुमारी।
सुगंधिका कुमारी, क्या वही ओवर, शानदार ओवर का लास्ट ओवर उनका ही था, बिल्कुल शानदार ओवर उनका लास्ट था सुगंधिका कुमारी का, और क्या शानदार बॉलिंग उन्होंने की उस दिन और अपनी टीम को जीत दिलवाई।
काफी बढ़िया यहाँ पे गेंदबाजी उन्होंने की। यस। हम्म। हम्म। और और सबसे बड़ी बात, दो यहाँ पे रन आउट किए अनुष्का संजीवनी की, वो स्टंपिंग मुझे याद आती है, बहुत ही बेहतरीन। वो बैटर्स भी उतनी अच्छी है जितनी विकेट कीपर है, वो विकेट कीपर बैटर्स है, बहुत ही अच्छी विकेट कीपिंग उन्होंने की है।
वाकई में कमाल का परफॉर्मेंस श्रीलंका टीम का रहा और एशिया की एशिया टीम ने खाता तो खोल दिया है, बेशक श्रीलंका टीम यहाँ पे जीती है, तो शानदार वो मैच रहा सूरज जी।
बिल्कुल बिल्कुल शानदार मैच रहा। और कल यहाँ पे डबल हेडर था और कल के मैच की अगर हम बात करें तो वेस्ट इंडीज बनाम इंग्लैंड पहला मैच था। पहले बल्लेबाजी की यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने एक सौ पैंतीस रन बनाए और 136 रन का पीछा करते हुए इंग्लैंड की टीम ने बड़ी ही आसानी से यहाँ पे जीत हासिल कर ली। चौदह दशमलव तीन ओवर में 138 रन यहाँ पे इंग्लैंड की टीम ने बनाए और जीत हासिल कर ली।
देखिए यही है इंग्लैंड टीम आप देखेंगे कि वो उनका जो क्रिकेट है एक उच्च स्तर का क्रिकेट है और वो लगातार बेहतरीन क्रिकेट खेल रहे हैं चाहे वो उनके पुरुष टीम की बात करें और चाहे वो महिलाएँ टीम की बात करें दोनों ही बहुत अच्छा क्रिकेट खेल रहे हैं।
बिल्कुल।
उनका मैनेजमेंट ही इस तरह का है उनका मतलब क्रिकेट जो सर्किट है वो इस तरह के इस तरह का है कि आपको उनकी तरफ़ से अच्छे अच्छे खेल प्रदर्शन देखने आ, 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 को मिलेंगे। ये जो उनका जो रेवोल्यूशन आया है वो 2015 के बाद आया है सूरज जी।
बिल्कुल।
2015 के बाद उनका ऐसा रेवोल्यूशन आया कि आपने देखा फिर 2015 में ऐसे क्रिकेट खेली एंड्रू स्ट्रॉस फिर उनके कोच बने मतलब उनके मेंटर बने और काफ़ी कुछ उन्होंने तब्दीलियाँ की और उनके खेल को लगभग बदल के बदल सा रख दिया। और फिर आप जानते हैं कि वो फिर दो विश्व कप कंटिन्यू वो लोग जीते हैं उन्नीस वाला भी और अभी वो हाल ही में 2022 में संपन्न हुआ वो विश्व कप भी जीते हैं। और 2017 का वर्ल्ड कप आप नहीं भूल सकते भारत के खिलाफ इंग्लैंड का जो वर्ल्ड कप था महिला टीम का मैं बात कर रहा हूँ। क्या आसानी से वो जीते थे। 2017 में सूरज जी?
सिक्सटीन में।
नहीं 17 मुझे याद आता है। आ, वो वर्ल्ड कप महिला टीम का।
हाँ वो जो वेस्ट इंडीज ने जीता था वो 2016 का वर्ल्ड कप था और उसी में वेस्ट इंडीज के मेन टीम ने भी कारनामा किया था जहाँ कार्लोस ब्रैथवेट ने
जी जी मैं 2017 की 50 ओवर वर्ल्ड कप की बात कर रहा हूँ।
हाँ जी हाँ हाँ फिफ्टी हाँ fifty world cup right right 2017 हाँ।
जी वो वो फिर इंग्लैंड ने जीता आपको मालूम होगा।
हाँ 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 वो इंग्लैंड ने जीता है और आखिरी जो मैच था भारत बनाम इंग्लैंड का उसमें भारत की परिस्थिति बहुत अच्छी थी एक सौ बानवे पे भारत के तीन विकेट थे 228 का लक्ष्य था और वहाँ पे कहाँ से पता नहीं ये अन्य शुभ आए और उन्होंने छह विकेट उखाड़ दिए भारत के।
और जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है वो मैच।
वही उसी मैच की बात कर रहा हूँ। क्या मतलब जादूगरी परफॉर्मेंस की थी इंग्लैंड ने। मतलब इंग्लैंड को मैं अगर कहूँ इंग्लैंड वो एक ऐसी वाहिद टीम बन बन गई है कि वो आपको उनकी तरफ़ से आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म।
वो आपको अच्छे से अच्छे परफॉर्मेंस देते रहेंगे। उनका क्रिकेट क्रिकेटिंग सर्किट बहुत अच्छा है।
बिल्कुल बिल्कुल। वहाँ पे मुझे याद है खेम सिंह जी पूनम राउत ने बहुत ही अच्छी पारी खेली थी 130 बॉल्स 134 बॉल्स में 86 रन बनाए थे और हमारे गेंदबाजों ने भी बहुत अच्छा रिस्ट्रिक्ट किया था इंग्लैंड को काफी कम स्कोर पर और हम जीत सकते थे वो मैच।
तो 86 रन की पार्ट जी। जी वही वही गलती हम कर बैठे थे और 2017 का अगर विश्व कप अगर हम ये कहें कि हमारे मुँह से महिला टीम ने
हम्म। हाँ निवाला छीन लिया।
निकाला था निवाल निवाला छीन लिया था तो वो कहने वाली मतलब गलत नहीं होगा। तो मतलब जी।
चलिए क्विकली हम आप जी जी आप आप कंटिन्यू करें फिर मैं स्कोर कार्ड बताता हूँ।
जी जी यही मैं कह रहा था कि देखिए इंग्लैंड एक वो टीम है जैसे आपको लगातार अच्छे परफॉर्मेंसेस देख आ, आ, देखते रहेंगे आप उनकी जानिब से। लेकिन वहीं अगर दूसरी तरफ़ अगर वेस्ट इंडीज को देखें क्या हो गया इस टीम को? क्योंकि खुद देखने की बात है कि वेस्ट इंडीज क्रिकेट जो रिलाई करता है अपने टी ट्वेंटी क्रिकेट पे उनका टी ट्वेंटी पे कोई बस ही नहीं चल रहा।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
तो मतलब आ, उनको कहीं ना कहीं इस टूर्नामेंट में अलाइव रहने के लिए अच्छे परफॉर्मेंसेस दिखाने होंगे अगर इस टूर्नामेंट वो अलाइव रहना चाहते हैं।
बिल्कुल।
तो मतलब ये है कि हाँ।
बिल्कुल। उसके लिए उसके लिए वेस्ट इंडीज के कुछ प्लेयर्स है जिनको परफॉर्मेंस करने की बहुत ज़रूरत ज़्यादा है। जैसे कि स्टाफाना टेलर काफ़ी समय से वो खेल रही है। हेली मैथ्यूज हेली मैथ्यूज तो हालाँकि अच्छा परफॉर्म कर ही रही है और ऊपर से जो नई आई है शमी का शमी का गजनबी उनको भी कुछ अच्छे हाथ यहाँ पे चलाने होंगे।
बिल्कुल।
छेन नेशन और शमिका कॉर्नेल इनको भी बहुत अच्छा शमिलिया कॉर्नेल माफ़ करना चाहूँगा गेंदबाजी में अच्छा करती है। तो अगर यहाँ पे अगर यूनिटी अगर रही सभी ने मिलजुल कर अगर काम किया ना तो वेस्ट इंडीज की टीम दोबारा लौट सकती है।
बेशक बेशक बिल्कुल। तो आइए इनके स्कोर कार्ड पे नज़र डालते हैं सूरज जी।
बिल्कुल। आ, मैं क्विकली यहाँ पे स्कोर कार्ड बता देता हूँ। हमेशा की तरह यहाँ पे हेली मैथ्यूज जिन्होंने जो कि अच्छा परफॉर्मेंस हमेशा करते हैं वेस्ट इंडीज की तौर तरफ़ से यहाँ पे भी उन्होंने एक अच्छा परफॉर्म किया। यहाँ पे बत्तीस में बयालीस रन बनाए आठ चौके यहाँ पे लगाए स्टाफनी टेलर जिन्होंने चार रन बनाए। यहाँ पे जी।
जी अच्छा उनका रहा और
जी हाँ पन, पन केवल चार रन बनाए स्टाफनी टेलर ने पंद्रह गेंदों में और उसके अलावा शीलन कैम शीलन कैम्बल जी शिमेन कैम्बल जिन्होंने सैतीस में चौंतीस रन बनाए एक अच्छी पारी यहाँ पे उन्होंने खेली और शबीका गजनबी जिन्होंने तीन रन बनाए और यहाँ पे चिनल हेनरी जिन्होंने तेरह रन यहाँ पे बनाए और छेडन नेशन इन्होंने नौ रन बनाए रन आउट काफ़ी ज़्यादा हुए और एफ़ एफ फ्लेचर जिन्होंने दस रन यहाँ पे बनाए। उसके अलावा मैं बताऊँ सादा जेम्स उन्होंने दो गेंदों में दो रन बनाए और शमिलिया कॉनल जिन्होंने चार गेंदों में केवल एक रन बनाए और 18 एक्स्ट्रास यहाँ पे इंग्लैंड की टीम ने लिए है। क्या कहना चाहेंगे इंग्लैंड की इस गेंदबाजी के प्रदर्शन पर? फिर इंग्लैंड का भी हम स्कोर कार्ड देखेंगे।
गेंदबाजी पे बिल्कुल थोड़ा रिलाय उनको एक्स्ट्रास पे काबू करना पड़ेगा क्योंकि आपने हालाँकि वेस्ट इंडीज के खिलाफ ये मैचेस खेले हैं, लेकिन आप अगर टीम देखिए ऑस्ट्रेलिया ही और भी बहुत सी टीमें जैसे ऑस्ट्रेलिया जो बड़ी बड़ी टीमें हैं मतलब आपको अपने बॉलिंग पे आप ध्यान रखना पड़ेगा। बेशक आपने अच्छी बॉलिंग की है बट 18 एक्स्ट्राज कभी कभी मैच में काफ़ी भारी पड़ जाते हैं। लेकिन still it's a good bowling 136 के अंदर रिस्ट्रिक्ट करना पहले वेस्ट इंडीज टीम को और 14.3 ओवर्स में आकर बैटिंग में चेस करना बहुत अच्छी बात है।
हम्म। बिल्कुल, इंग्लैंड का अगर स्कोर कार्ड देखें तो क्या बल्लेबाजी की यहाँ पे इंग्लैंड की टीम ने यहाँ पे सोफिया डिंकलर ब्राउन, जिन्होंने 18 गेंदों में चौंतीस रन बना एक बहुत अच्छी पारी खेली और उसमें भी उन्होंने यहाँ पे चार चौके एक यहाँ पे सिक्सर लगाया और
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
और डैनियल वैट जो कि उनकी बहुत ही अच्छी ओपनर है, जिन्होंने नौ गेंदों में यहाँ पे ग्यारह रन बनाए और एलेक्स एलेक्स कैप्सी जो कि अच्छी बैटर्स है, जानी जाती है, जिन्होंने नौ गेंदों में यहाँ पे तेरह रन बनाए और नेटाली स्वेर जिन्होंने तीस गेंदों में चालीस रन बनाए।
तो
उसके अलावा हैदर नाइट जिन्होंने बत्तीस, बाईस गेंदों में बत्तीस रन बनाए और आठ एक्स्ट्रा केवल यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने यहाँ पे दिए हैं और चौदह दशमलव तीन ओवर में ये लक्ष्य हासिल किया एक सौ अड़तीस रन बनाकर।
जी देखिए वेस्ट इंग्लैंड की जीत में तो कोई संदेह है ही नहीं क्योंकि क्या मतलब एक कैसी वो अच्छी कहाँ से ना जाने इतनी अच्छी परफॉर्मेंसेस दिखाते हैं तो उनकी जीत में तो कोई संदेह रह ही नहीं जाता।
हम्म।
तो आइए तीसरे मैच की हम अब बात कर लें और यह है कि इंग्लैंड ने खाता खोला है श्रीलंका टीम ने खाता खोला है और तीसरे मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम ने क्या खाता खोला सूरज जी?
बिल्कुल।
97 रन की जीत न्यूजीलैंड के ऊपर।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। 97 रन की जीत एक ज़बरदस्त जीत है और एक समय तो मैं यकीन नहीं कर पा रहा था कि ऑस्ट्रेलियन टीम यहाँ पर इतने कम स्कोर पर रुकेगी क्योंकि 173 केवल नौ विकेट पर बनाए। एक समय ऐसा लग रहा था कि 200 होगा उनका स्कोर, जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स खेल रहे थे।
हाँ मुझे मुझे भी लगा लेकिन रिस्ट्रिक्शन अच्छी रही थी न्यूजीलैंड की लेकिन 173 कतई
अंतिम के तीन ओवर में सिर्फ़ यहाँ पे 21 रन बने हैं। मैं आपको बता दूँ 17 ओवर में उनके एक सौ बावन रन थे पाँच विकेट चार विकेट के नुकसान पर। लेकिन उसके बाद विकेटों की झड़ी जो लगी है और आखिरी का जो ओवर यहाँ पे जिस तरह से किया किया था यहाँ पे एमिलिया केयर ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने किया था।
जी एमिलिया केर ने जी।
चार गेंदों में केवल दो रन दिए, लेकिन हाँ उसमें भी यहाँ पे एक सेट बल्लेबाज तालिया मैकग्रा को उन्होंने आउट किया और दो विकेट उस ओवर में उन्होंने लिए।
दो रन दिए।
एक एलिस पेरी का भी उसमें विकेट था। जी, एलिस पेरी तो नाइनटीन ओवर में आउट हुई थी।
नाइनटीन नहीं एटीन ओवर में वो भी विकेट यहाँ पे एमिली कियर्स ने ही लिया था। और उसके बाद आखिरी डार्सी ब्राउन ने आकर पहले दो रन निकाले, उसके बाद आखिरी गेंद पे उन्होंने चौका लगाकर एक सौ तिहत्तर रन तक पहुँचाए ऑस्ट्रेलियन टीम को और नौ विकेट ऑस्ट्रेलियन टीम ने गंवाए।
बेशक आप इन दोनों टीमों की अगर राइवलरी देखें तो अच्छी रहती है, लेकिन इस बार कुछ ज़्यादा ही मतलब वन साइडेड गेम रहा।
हम्म।
173 was good total posted by Australia लेकिन यहाँ न्यूजीलैंड को चाहिए था कि एक अच्छी पार्टनर मतलब अच्छी पार्टनरशिप्स में आप खेले और वही उन, उन उन्होंने गलत गलती कर दी क्योंकि cricket is all about partnerships चाहे बॉलिंग की बात करें चाहे बैटिंग की बात करें आपको पार्टनरशिप्स में आ, जब तक पार्टनरशिप्स होगी तभी आप मैच मैचेस जीत पाएँगे क्योंकि ये सारे का सारा खेल पार्टनरशिप्स का है।
हम्म।
वही गलती कर दी न्यूजीलैंड की पार्टनरशिप्स वो नहीं लगा पाए चाहे वो बैटिंग में हो बॉलिंग में हो। तीन ओवर्स आपने लास्ट के ज़रूर अच्छे डाले लेकिन 17 ओवर्स तक आप डोमिनेशन पोजीशन पर रहे हैं। मतलब आप आप डोमिनेट हुए हैं ऑस्ट्रेलिया द्वारा। तो ये रहा तीन ओवर्स में आखिरी के आपने अच्छी बॉलिंग की लेकिन फिर बैटिंग में वही गड़बड़ाहट रही सूरज जी और 97 रन से हारी है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। क्विकली ऑस्ट्रेलिया का स्कोर कार्ड अगर देखें तो शुरुआत अच्छी नहीं थी ऑस्ट्रेलिया की, क्योंकि पहली ओवर में यहाँ पे विकेट गिरा था बेथ मुनी का, जिन्होंने शून्य रन बनाए दो गेंदों का सामना करते हुए, और एलिसा हेली जिन्होंने अड़तीस गेंदों में यहाँ पे पचपन रन बनाए, और मेग लैनिंग ने यहाँ पे इकतालीस रन की शानदार पारी खेली। उसके अलावा एशली गार्डनर जिन्होंने चार गेंदों में केवल तीन रन बनाए, अच्छी बैटर्स हैं।
तीन रन बनाए जी।
और मैं आपको बताना चाहूँगा एलिस पेरी जिन्होंने 22 गेंदों में 40 रन बनाए, सेट बैट्समैन थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो आउट हो गई। और ग्रेस हैरिस काफ़ी इम्प्रेस किया है उन्होंने। आ, आ, मुझे आ, पिछले कुछ आ, अगर हम मैचेस उनको उठाकर देखें तो आ, जिस तरह से उन्होंने इंडिया के अगेंस्ट पारियाँ खेली है, लाजवाब पारियाँ इंडिया के अगेंस्ट उन्होंने खेली थी। रिसेंटली इंडिया में सीरीज हुई थी ऑस्ट्रेलिया बनाम इंडिया की, जो कि भारत ने जीती है T twenty series, sorry Australia ने जीती है टी ट्वेंटी सीरीज चार एक से वहाँ पे।
जी जी।
तो वहाँ पे ग्रेस हैरिस का जो परफॉर्मेंस था वो बहुत अच्छा था। अगर ग्रेस हैरिस अंत तक रहती तो स्कोर जो है वो शायद 210 भी हो सकता था।
काफ़ी अच्छा था सर काफ़ी अच्छा था। जी।
छह गेंदों में चौदह रन उन्होंने बनाए और अपना विकेट यहाँ पे सेक्रीफाइस किया एलिस पैरी के लिए उन्होंने।
हाँ ये देखिए वही रहा कुछ मतलब मिला जुला कॉम्बिनेशन रहा लेकिन आप वो पार्टनरशिप्स नहीं बना पाए। और बीच में वही होता है कि आप मतलब आप तालमेल नहीं बैठा पाते, मतलब जिसको कंसंट्रेशन जिसको कहते हैं वो वो कॉम्बिनेशन आप नहीं बिठा पाते, उसी का नतीजा होता है कि आप जो है वो इस मैच को हारे और बहुत बुरी तरह 97 रन बहुत बड़ी विक्ट्री होती है सूरज जी।
हम्म। हम्म बिल्कुल। बिल्कुल।
और कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया के रन रेट में भी बहुत बड़ा मतलब उछाल इससे आएगा।
उछाल आया है, बिल्कुल बिल्कुल।
और बाकी क्यों, हाँ जी।
तालिया मेगरा जिन्होंने यहाँ पे केवल आठ रन बनाए और जेस जोनासेन ने भी अपना खाता नहीं खोला, उन्होंने भी दो गेंदों का यहाँ पे सामना किया और केवल शून्य रन उन्होंने बनाए। और अलाना किंग जिन्होंने तीन गेंदों में एक रन बनाए और मेगन शूट उन्होंने केवल वो not out रही जिन्होंने केवल छह रन बनाए दो गेंदों में, जैसे कि आखिरी दो गेंदों के लिए वो आई थी। और एक अच्छा यहाँ पे एक सौ तिहत्तर रनों का स्कोर खड़ा किया, लेकिन फिर भी ऑस्ट्रेलिया की नजरिए से अगर देखें तो वो कम ही है स्कोर।
आ, जी बहुत कम है बिल्कुल। और क्या कहें मतलब शानदार बैटिंग यहाँ पे की माफ करें ऑस्ट्रेलिया टीम ने, लेकिन वही है कि न्यूजीलैंड फिर 97 रन से जो है वो हारा है।
हम्म।
तो ऑस्ट्रेलिया की एक शानदार बैटिंग। जी।
बिल्कुल। और न्यूजीलैंड की तरफ से अगर मैं बात करूँ तो ज्यादा किसी ने योगदान नहीं दिया है, केवल एमिलिया केर जिन्होंने 30 गेंदों में केवल 21 रन बनाए हैं, लेकिन हालाँकि लगातार तीन बाउंड्रीज उन्होंने लगाई थी और उसके अगले ही ओवर में वो स्टेप आउट करने स्टेप आउट करने के लिए आगे निकली थी, लेकिन स्टंपिंग कर बैठी, बड़ा हिट लगाना चाहती थी, जरूरत भी थी वैसे स्कोर की, क्योंकि आठ ओवर में केवल बावन रन यहाँ पे बने थे न्यूजीलैंड टीम के और शुरुआत काफी खराब हुई थी। पहले जो उन्होंने 20 गेंदें खेली, जिन मैं आपको बता दूँ, जिनमें केवल उन्होंने छह रन बनाए थे।
यही होता है सूरज जी, जैसे तभी हम पावर प्ले की बात करते हैं, आपको कहीं ना कहीं पावर प्ले में आ, आपको अच्छे स्कोर्स चाहिए। इन केस अगर आपके विकेट्स नियमित अंतराल में घिरते घिरते चले गए, तीन विकेट्स भी अगर आप खोते हैं फिर भी आपको 50 से 55 रन छह ओवर में हर सूरत हाल में चाहिए सूरज जी।
हम्म।
अगर आप ऐसे 173 लक्ष्य का पीछा कर रहे हो तो पावर प्ले बहुत महत्व रखता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और वही गलती उनसे हुई कि पावर प्ले का 28 बिल्कुल बिल्कुल वही वहाँ गलती कर गए, क्योंकि आपको 50-55 का स्कोर वहाँ चाहिए, फिर आप एक्सेलरेशन आराम से कर सकते हैं, मिडिल ओवर्स को अच्छे से खेल के लास्ट के जो स्लॉग ओवर्स होते हैं, डेथ ओवर्स होते हैं, उनमें इजीली एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन कर सकते हैं।
बिल्कुल। पावर प्ले में उन्होंने केवल 28 रन बनाए, जो कि एक हम्म।
तो वही गलती होती है स्कोरिंग शॉट्स के चक्कर में आप अपना फिर विकेट फेंकते हो, प्रेशर में आ जाते हो। तो मतलब पावर प्ले जब जहाँ आपको फायदा मिल रहा है, जहाँ आपको अपॉर्चुनिटी है स्कोरिंग अपॉर्चुनिटी, वहाँ आप खुल के खेलिए। आप बेशक दो विकेट गिराइए, लेकिन 50 से 60 रन आपको जब आप ऐसे लक्ष्य का पीछा कर रहे हो आपको बनाने ही होंगे।
हम्म लेकिन मैं तारीफ करना चाहूँगा यहाँ पे एशली गार्डनर की भी, जिन्होंने यहाँ पे तीन ओवर में बारह रन देकर पाँच विकेटें यहाँ पे हासिल कर ली है।
जी।
और क्या शानदार यहाँ पे आ, आ, मैं कहना चाहूँगा गेंदबाजी का मुनाहरा यहाँ पे पेश किया है। और शुरुआत जिस तरह से मेगन शूट ने दिलाई दो विकेटें उन्होंने निकाली थी सूजी बेट्स और सोफी डिवाइन की पहले, यहाँ पे मैं पहली जो विकेट गिरी ना, मैं काफ़ी हैरान हूँ उस बात से। वाइड गेंद थी वो, पहली गेंद पर पाँच रन मिल चुके थे, लेकिन फिर भी वो आ, पता नहीं क्यों आगे निकली, शायद बड़ा शॉट खेलने के लिए, लेकिन गेंद तो वाइड थी, लेकिन फिर भी गेंद को कल, फिर भी गेंद को पता नहीं कैसे कलेक्ट किया और स्टंपिंग कर दी और वहाँ पे उनका पहला विकेट गिरा।
वही होती है, इसको कहते हैं कि मतलब आप डेस्परेशन में अपना विकेट खोते हो और और जल्दबाजी क्या थी करने की।
हम्म।
मैं सोफी डिवाइन से बड़ा मतलब वैसे मेरी एक फेवरेट खिलाड़ी हमेशा से सोफी डिवाइन रही है, मैं उनको उनका बहुत बड़ा फॉलोइंग फैन हूँ।
हम्म।
बट जिस तरह से वो लोग मतलब कल का उनका परफॉर्मेंस रहा है तो I am really disappointed with her performance.
बिल्कुल, अगर वो शायद होती तो आ, मैच जीतने की भी संभावना यहाँ पे बन सकती थी।
जी बेशक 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 वो
एक अच्छा ओपनिंग स्टार्ट चाहिए था, वही न्यूजीलैंड टीम को नहीं मिला और कहीं ना कहीं उसी के कारण यहाँ पे न्यूजीलैंड टीम को हार का सामना करना पड़ा है और एक बड़ी विक्ट्री यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन टीम ने हासिल की है।
जी वाकई में देखिए तीन टीमें हैं जिन्होंने खाता खोला है। एक तो श्रीलंका है जो अपनी एशिया टीम है और इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, ये जो तीन टीमें हैं ये अपना खाता खोल चुकी हैं। और आज सूरज जी वैसे आज दो एशियाई टीम आपस में टकराने वाली है, भारत बनाम चार एशिया टीम, माफ करें जी, चार एशिया टीम, बिल्कुल बिल्कुल।
दो नहीं चार एशियाई टीम यहाँ पे आज टकराने वाली है एक दूसरे से। बिल्कुल।
पहले मैच में जो सामना होगा वो भारत बनाम पाकिस्तान
पाकिस्तान जो कि महामुकाबला होने होने वाला है, जिसका इंतजार सभी करते हैं।
महामुकाबला होने वाला है, राइवल राइवलरी जी जी बहुत इंतजार करते हैं बिल्कुल। जैसे कि आपको मालूम होगा एक बयां आपने सुना होगा, ये सच्चा बयां था एरन फिंच का, आपने सुना होगा कि एरन फिंच जब कहा कि अब जब आप जब भी आप क्या करना चाहेंगे, जैसे आफ्टर रिटायरमेंट जो आप क्या करना चाहेंगे, तो उनका एक एक बड़ा अच्छा बयान था।
हम्म। हम्म।
खैर मैं नहीं समझता कि वो बयान उन्होंने क्यों दिया, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं भारत बनाम पाकिस्तान की जो राइवलरी है उसको एज अ फैन देखना चाहता हूँ, दर्शकों के बीच देखना चाहता हूँ। तो एक बड़ा मतलब सभी को इंतजार रहता है कि यार वो एक, एक राइवलरी है जिसमें पूरी दुनिया की जो नजरें हैं, पूरी दुनिया की नजरें उस पर रहती है, टकटकी लगाए पूरी दुनिया उस राइवलरी को देखना चाहती है, सभी की नजरें वहां रहती है, सभी उस मैचेस पे ध्यान आ, रखते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और आपको पता है कई बार तो मैचेस जब इतने इंटरेस्टेड हो जाते हैं तो कई बार उसका जो इम्पैक्ट है वो वर्ल्ड इकोनॉमी पे भी पड़ता है सूरज जी।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, हम भारत पाकिस्तान की तो बात करेंगे ही उनके पूरे स्क्वाड की और उनका प्रीव्यू भी हम आ, करेंगे क्विकली। और आ, आ, अगर आप वीडियो के एंड तक आप पहुँच रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और खेम सिंह जी, आज जो दूसरा मुकाबला होने वाला है, आज भी डबल हेडर है, श्रीलंका बनाम बांग्लादेश। श्रीलंका का हाँ, हालांकि दूसरा मुकाबला है, उनके पास टेबल टॉप पे बने रहने का एक और चांस यहाँ पे है। लेकिन बांग्लादेश को भी हम कम नहीं आंक सकते, जिस तरह से बांग्लादेश का आ, बांग्लादेश की यहाँ पे गेंदबाज है रुमाना अहमद है, जिन्होंने काफी ज्यादा इंप्रेस किया मुझे।
बेशक जैसा मैंने कहा कि बांग्लादेश का क्रिकेट ओवर द इयर्स काफ़ी उसमें सुधार आया है।
हम्म।
स्टिल अभी दिक्कत क्या है कि वो लोग हल्का सा आ, कुछ चीज़ें उनसे गलत हो रही है, हल्की सी कुछ छुटपुट चीज़ें हो गलत हो रही है, जिसका जो परिणाम है उन्हें वो भुगतना पड़ रहा है हार के रूप में, रिज़ल्ट के रूप में, मतलब हार के रिज़ल्ट के रूप में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
बाकी वो सब कुछ अच्छा करते हैं, बहुत सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन कुछ छुटपुट चीज़ें ऐसी हो जाती है उनसे जो फिर उनके हार का कारण बनती है। लेकिन ओवर द इयर्स बांग्लादेश ने अपने क्रिकेट को इम्प्रूव किया है, चाहे वो फिर आप अंडर 19 की बात करें, अंडर 19 विमेन्स की बात करें, क्या शानदार परफॉर्मेंस दिखाई थी बांग्लादेश ने।
हम्म। बिल्कुल।
आ, वही है कि सिर्फ़ कुछ चीजें उनसे रहती है जिसका फिर उनको बाद में भुगतान करना पड़ता है। तो बांग्लादेश एक अच्छी टीम नज़र आ रही है मुझे।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, पर यह है कि कैसे, क्योंकि अब ये देखो Suraj ji, on the paper कोई भी मजबूत हो, सिर्फ़ ये ऑन द पेपर पे बात नहीं होती, ऑन द ग्राउंड खेला जाता है क्रिकेट। और वही जैसे श्रीलंका ने दिखाया दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ, बिल्कुल वो दिखाया।
बिल्कुल, जैसे कि और वो श्रीलंका ने दिखाया, श्रीलंका ने दिखाया है वो। बिल्कुल।
और वही मैं एक्सपेक्ट करूँगा श्रीलंका टीम से कि वो अपने क्रिकेट को उसी तरह उसी तरह का मतलब क्रिकेट लेवल ऑफ़ क्रिकेट खेले जो उन्होंने साउथ अफ्रीका को खेला।
हम्म।
अपने घर में उन्होंने साउथ अफ्रीका को हराया है, तो क्यों नहीं वो बांग्लादेश को हरा सकते हैं?
बिल्कुल, ये सबसे बड़ी बात है।
बिल्कुल हरा सक हरा सकते हैं, बट स्टिल वही कंसिस्टेंसी, वही परफॉर्मेंस, वही डिसिप्लिन के साथ आपको ग्राउंड में खेलना होगा।
बिल्कुल, आज भी हम श्रीलंका को सपोर्ट करेंगे और आज भी हम यही चाहेंगे कि श्रीलंका जीते।
बेशक बेशक, मैं खुद ऐसा चाहूँगा कि बिल्कुल आज तो मेरा दिमाग भी सूरज जी थोड़ा श्रीलंका की तरफ़ झुक गया है वैसे बाय the way उस दिन दक्षिण अफ्रीका की तरफ़ था।
हाँ।
खैर।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर चलिए इंडिया पाकिस्तान की अभी हम बात कर लेते हैं। क्विकली हम अभी आपको स्क्वाड बता देते हैं दोनों टीमों का, फिर आगे थोड़ी सी बातें होंगी। भारत की अगर मैं स्क्वाड की बात करूँ तो कप्तान हरमनप्रीत कौर है और विकेट कीपर ऋचा घोष काफी यंग है। अंडर 19 वर्ल्ड कप विजेता टीम का हिस्सा होकर वो अभी आई है। उसके अलावा स्मृति मंधाना है हमारी ओपनर, बहुत ही अच्छी बैटर्स है। शेफाली वर्मा कप्तान थी ICC women's under 19 team की, वो भी यहाँ पे अंडर 19 वर्ल्ड कप के टीम का हिस्सा होकर आई है। उसके अलावा यास्तिका भाटिया एक अच्छा परफॉर्मेंस वो करती है। कॉमनवेल्थ गेम ने में हमने उनको आखिरी के कुछ चंद ओवर में हमने देखा था बट अनफॉर्चुनेटली वो अंत नहीं कर पाई और गोल्ड मेडल हालाँकि ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया था। जेमिमा रोड्रिग्स जो कि मेरी फेवरेट है द हंड्रेड में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने दिखाया था और ये जो सीरीज़ हुई थी दक्षिण अफ्रीका की ट्राई सीरीज़ यहाँ पे एक मैच में उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था। 39 में 42 उन्होंने बनाए थे बट फाइनल में वो नहीं चली। पूजा वस्त्रकार जिन्होंने वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था, आशा करता हूँ कि इस वर्ल्ड कप में भी वो अच्छा परफॉर्म करेंगे। मैं 50 ओवर की बात कर रहा हूँ 50 ओवर में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था अगेंस्ट the Australia. और ऑस्ट्रेलिया ने पूरे वर्ल्ड कप में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था। तो मैं यही चाहूँगा कि इस वर्ल्ड कप में भी पूजा वस्त्रकार जो है वो छाई रहे। उसके अलावा दीप्ति शर्मा लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी उन्होंने इतना बढ़िया परफॉर्म किया था। जब जो पाँच मैच की सीरीज़ हुई थी पहले मैच में हो, तीसरे मैच में हो, चौथे मैच में हो, पाँचवें मैच में, सारे मैचेस में उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था। और सेकेंड मैच में हालाँकि उतना चल नहीं पाई थी। राधा यादव एक अच्छी स्पिनर हमारे पास मौजूद है। राजेश्वरी गायकवाड़ है। रेणुका ठाकुर सिंह अच्छी गेंदबाज यहाँ पे है। शिखा पांडे बहुत समय बाद इनकी वापसी हुई है शिखा पांडे की। उसके अलावा देविका वैद्य जो कि एक अच्छी मिडल ऑर्डर के खेल मतलब मिडल ऑर्डर में खेलने के लिए जानी जाती है अच्छी बैटर से। और उनकी ही बदौलत जो आखिरी फाइनल मैच था साउथ अफ्रीका बनाम भारत यहाँ पे 109 रन बनाने में कामयाब रहा था, जिन्होंने 46 रन की छप्पन गेंदों में एक अच्छी पारी खेली थी। हरलीन देओल एक और नाम यहाँ पे ऐसा है जो कि भारतीय क्रिकेट को ऊँचा ले जा सकता है, एक अच्छी बैटर से यहाँ पे है हरलीन देओल। बस अभी उनका भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। इस जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पाँच मैच की जो सीरीज़ हुई थी उनको मौका मिला था जेमिमा रोड्रिग्स की जगह पे और उन्होंने साबित भी किया था अपने आप को। और अंजलि सरवानी डेब्यूटांट थी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, इन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। और यहाँ पे जो बीच में ट्राई सीरीज़ थी, वहाँ भी उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस था। हर जगह पे अंजलि सरवानी ने अच्छा परफॉर्म किया है। और अभी हम क्विकली पाकिस्तान का स्क्वाड देख लेते हैं। उसके पहले मैं पाकिस्तान का एक स्टैट सबको बता दूँ। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ हुई थी वुमेन्स की। जी पिछले मंथ जनवरी में।
जी जी जन में हुई थी।
हाँ जनवरी में ये सीरीज़ हुई थी। और व्हाइट वॉश होकर आई है यहाँ पे पाकिस्तान की टीम।
आ, बिल्कुल बिल्कुल ये उनका स्टैट है वाइट वॉश होकर आई है और उनके स्टैट उनके स्क्वाड पे क्विकली आप नज़र घुमाइए।
हाँ। बिल्कुल, फिर हम इंडियन टीम पे थोड़ी बात करेंगे।
जी।
कप्तान बिस्मा मारूफ है, उसके अलावा सिदरा नवाज़ है और मुनीबा अली है, बहुत ही अच्छी बैट्समैन है, सिदरा अमीन है उमर उमर सोहिल है, निदा डार है, एक अच्छी यहाँ पे ऑलराउंडर है, आलिया रियाज है, फातिमा सना है, निशरा संधू है, जवेरिया खान है और एमन अनवर है, सादिया इकबाल है, आयशा नसीम है, क्यूबार हसन है और सदब शमाज। तो ये पूरा पाकिस्तान टीम का स्क्वाड है। तो आज के इस मैच पर क्या कहना चाहेंगे खीम सिंह जी, जिस तरह से ये दो, दोनों का स्क्वाड है?
आ, देखो आ, पाकिस्तान जो है वो सीरीज वाइट वॉश होकर हारी और आ रही है और स्टिल उनकी जो परफॉर्मेंसेज है वो लगातार मुझे उसमें थोड़ी गिरावट देखने को मिली है पाकिस्तान की परफॉर्मेंस में।
हम्म। हम्म।
But still it's a good World Cup we can't predict anything कुछ भी हम प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि जब जब प्रेडिक्शन हुआ है तो दोनों टीमों ने किसी न किसी में ने तो बाजी अच्छी मारी ही है।
hmm. हम्म। बिल्कुल।
तो प्रेडिक्शन मैं कुछ नहीं कहूँगा लेकिन हाँ पाकिस्तान को अपना खेल अच्छा दिखाना होगा अगर वो जीतना चाहते हैं, बहुत अच्छा क्रिकेट उनको खेलना होगा। लेकिन वहीं अगर इंडिया टीम की अगर हम बात करें तो एक तो आ, बड़ी उपलब्धि हासिल करके आ रही है, अंडर 19 विश्व कप जीत के आ रही है और प्लस दक्षिण अफ्रीका में उनकी जो ट्राई सीरीज हुई थी वो ऐसा नहीं है कि उन्होंने गल, अच्छी गलत क्रिकेट खेली, शानदार क्रिकेट खेली उन्होंने, उस बहुत अच्छी क्रिकेट उन्होंने खेली।
हम्म। बिल्कुल।
और क्या आप खुद सोचे कि जी
सड़सठ पर पाँच निपटा लिए थे हमने, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा हम्म।
जी आप ये सोचिए कि 110 रनों के 110 रनों का वो पिच ही कुछ ऐसी थी कि 110 रन बनाए थे उस समय भारतीय टीम ने।
हम्म।
और साउथ अफ्रीका को 110 रन बनाने में काफी मुशक्कत करनी पड़ी है।
हम्म। हम्म।
सड़सठ पे पाँच विकेट गिरने के बाद, लेकिन ये अलग बात है कि उनके बल्लेबाज ने एक अच्छी पारी खेली थी और वो मैच को जीत के अंजाम तक ले गई थी।
हम्म।
लेकिन ये था कि लेकिन भारतीय टीम ने उस मैच में भी अच्छा प्रदर्शन किया था।
बिल्कुल।
तो भारत का ये नहीं है कि आपने उस उस समय की परफॉर्मेंस यार कुछ गलत हो गया, लेकिन ये है कि उस बैट्समैन ने आपको थोड़ा सा चौंक चौंका दिया दक्षिण अफ्रीका के और वो आपको आपसे मैच ले गई।
हाँ।
लेकिन भारत का परफॉर्मेंस अगर उस थ्रू आउट द सीरीज देखे तो बिल्कुल लाजवाब था। तो भारत कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि भारत इस में जो है वो एक तो अपॉर्चुनिटी उनके साथ ये है कि अंडर 19 विश्व कप अभी जीता है और स्टिल उनकी जो वेमेन टीम है ट्राई सीरीज में अच्छा परफॉर्मेंस करती आई है, उनके पास जीत का मोमेंटम है, उनके पास अच्छे क्रिकेट खेलने का मोमेंटम है और आप ये सोचे कि उनके पास जो मोमेंटम है वो बहुत सी उपलब्धियाँ उनके पास है।
बिल्कुल लाजवाब था, हाँ। हम्म।
बाकी आप ये भी तो देखें कि हमने कॉमनवेल्थ गेम में भी अच्छा प्रदर्शन किया है था। उसके बाद फिर एश एश हाँ।
बिल्कुल किया था जी, इंग्लैंड को हमने एक थ्रिलर मैच में हराया था सेमीफाइनल में, तब जाकर हम फाइनल में पहुँचे।
जी। जी, फिर हम फाइनल में पहुँचे, फिर आपको कैसे भूल सकते हैं हम फिर वो एशिया कप भारतीय विमेंस विश्व cup sorry Bharat women's team ने एशिया कप जीता था। तो ये सारी उपलब्धियाँ हैं अभी भारत के पास, तो भारत स्टिल ऑन टॉप।
बिल्कुल, और भारत ही एक ऐसी टीम है जो ऑस्ट्रेलिया जैसे टीम को मात देने का मादा रखती है और उन्होंने पिछले कुछ समय में किया भी है।
माध्य बिल्कुल।
हालाँकि वर्ल्ड कप जैसे बड़े स्टेज पर अब तक भारत जो है वो ऐसा नहीं है कि कर नहीं पाया है, बट फाइनल में वो हमें खैर मैं याद ना ना ही करूँ तो अच्छा होगा, लेकिन फिर भी हमारे व्यूवर्स को मैं बताना चाहता हूँ 2020 का वो फाइनल हमारे लिए काफ़ी बुरा साबित हुआ था। 185 रन्स बनाए थे अगेंस्ट the India Australia ने, और क्या परफॉर्मेंस किया था ऑस्ट्रेलिया ने उस मैच में।
जी, वाकई आप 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 यकीन नहीं करोगे कि क्या मैच था वो। और आप को याद होगा कि हम जीतते जीतते सूरज जी, जीतते जीतते हम लोग रह गए उस मैच में।
हम्म बिल्कुल।
क्या मैच रहा, क्या वो पारी भारत की तरफ से, क्या वो सलामी पार्टनरशिप थी। फिर लेकिन पूजा वस्त्रिकर को एकदम से भेजना हिटिंग हार्ड हिटिंग के लिए, उनका ना चलना, और उसके बाद जो लगातार विकेट्स गिरना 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 और इस तरह से गिरना कि हम लोग अंत में
हाँ म, म, मतलब विकेटों की झड़ी लग गई थी शुरुआत में ही, हम थोड़ा सा लड़खड़ा गए थे क्योंकि शेफाली वर्मा जल्दी आउट हो गई थी।
हाँ, शेफाली वर्मा जरूर जल्दी आउट हो गई थी, ये बात सही है, लेकिन उसके बाद अच्छा खेली थी भारतीय टीम।
हाँ।
लेकिन उसके बाद फिर जब आउट हुए ये दोनों बल्लेबाज सेट बैट्समैन आउट हुई, फिर पूजा वस्त्रेकर को भेजा गया, उनकी परफॉर्म उनकी जानिब से परफॉर्मेंस ना आई, और फिर हम अचानक मैच लूज कर गए और जी, तो मतलब हूबहू हमारे साथ वो 2017 वाला किस्सा हुआ सूरज जी।
हम्म। लूज कर गए, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। 2017 वाला किस्सा 2020 के वर्ल्ड कप में दीप्ति शर्मा ने भी अच्छा परफॉर्म किया था उस मैच में। और चलिए हम क्विकली आपको बता देते हैं, अभी वीडियो काफ़ी लंबा हुआ है और अगली जब इंडिया का मैच होगा तब हम इस बारे में भी बात करेंगे कि आखिर इंडिया की जो प्लेइंग इलेवन है वो क्या हो सकती है। पर फिलहाल हम आपसे विदा लेंगे, बट विदा लेने के पहले हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप भारत बनाम पाकिस्तान ये महामुकाबला सुनना चाहते हैं रेडियो पर, तो ऑल इंडिया रेडियो इसको लाइव कर रहा है यहाँ पे।
जी।
उसके अलावा BBC five live sports शिक्षा पर भी आप अंग्रेज़ी में इस मैच का आँखों देखा हाल सुन सकता है।
जी, बल्कि आकाशवाणी पे, बिल्कुल बिल्कुल आकाशवाणी पे आप हिंदी और इंग्लिश का आँखों देखा हाल सुनेंगे, रेडियोस पर ये मैचेस प्रसारित होंगे।
और खैर हाँ।
और जबकि BBC five live sports extra पे आप ग्राउंड कमेंट्री जो है वो आ, सुन सकते हैं इंग्लिश में।
बिल्कुल सुन सकते हैं जी। और स्टेट रहिए sports club official India के साथ। आज की तरह कल भी हम आपके समक्ष हाजिर रहेंगे। आ, आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। आ, हम आपसे लेते हैं विदा, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए। जाते जाते खेम सिंह जी क्या कहना चाहेंगे?
जाते जाते यही कहना चाहूँगा कि जैसा आपका सपोर्ट स्पोर्ट्स क्लब फैमिली के साथ बना है, इसको आ, मतलब अपनी फैमिली को थोड़ा और बढ़ाइए, इसको वर्ल्ड वाइड करें थोड़ा सा, और हमें लाइक करें, हमारे हमें जितना सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तो हम अच्छे से अच्छा कंटेंट आप सभी के बीच जो है वो लाने में कामयाब रहेंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। बस 600 सब्सक्राइबर से दोस्तों कुछ ही दूर है हम, और आशा करता हूँ कि आप हमें 600 का जो आंकड़ा है वहाँ तक पहुंचाएँगे और ज़रूर हम आप सभी के लिए अगला वीडियो लेकर आएँगे। ICC women's T twenty world cup का पूरा highlight हम आपको ले, आपके लिए लेकर आएँगे। आखिर क्या कुछ हो, आखिर क्या कुछ हुआ है आज के इस डबल हेडर में, उसके बारे में हम कल ज़रूर आप सभी के लिए इस प्लेटफॉर्म पर बात करेंगे। तो फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
नमस्कार, चलें।